हवा महल विधान सभा का ये इलाका है और यहां बीजेपी का पलड़ा भारी दिख रहा था पिछली बार कॉंग्रेस यहां जीती थी लेकिन क्या ये मूड पूरे जैपुर का है ये जानना भी बाखी था लहाजा विरेश पांडे ने रुख किया मशुहूर महावीर रबडी भंडार की तरफ शहर में इस नाम से बहुत सी दुकाने हैं असली नकली का फर्क करना मुश्किल है यहां एक जगे लोग रबडी का स्वाद ले रहे थे तो विरेश ने चुनावी स्वाद की चर्चा छेड़ दी रबडी की मिठास और सियासी चर्चा जी हां राजस्थान चुनाव में क्या है माहौल और क्या है रुख जानने के लिए हमने 700 साल पुरानी जो महाविर रबडी भंडार है वहां चुना है लोगों को देखा है कि लोग यहां खा रहे हैं पी रहे हैं बैठे हुए हैं और मशूर सबसे मशूर दुकान है और यहां की मिठास चुनावी मिठास कैसी है जानते हैं रबडी खाने वाले बहुत सारे ऐसे यहां के लोग हैं तो साब यह बताओ आप कि गहलो वसंधरा पुनिया सचिन पाइलर्ट बहुत सारी आबो हवा में नाम हैं तैर रहे हैं भाजपा कॉंग्रेस सब जो राजमाइस कर रहे हैं किसकी दाल गलेगी दाल तो कॉंग्रेस की गलेगी तो गल चुकी है नहीं ही दोबारा भी कांग्रेस यह जजा है के बाट के बाट फिर पान. पाउच के बाद पैलट गहलोच इतना अपस में विवद चांट होगा यहां पर फिर दो सरकारी आने के चांस पूरे हैं पांट साल जिसकी सरकार उसके बाद से फिर रोटी बदल जाती है, पलट जाती है सर काम करेगा जो आदमी पो सरकार आएगी हमारे यहां के पारसद हैं अर्बिन जी मेठी कांग्रेस के उन्होंने इस हेरिय में बहुत अच्छा काम किया है जब भी कोई आवशक तो होती है बात उसकी नहीं है, बात यह है कि बात आप से हो रही है आप बताएं कि सरकार जो है किसकी बनेगी यहां कॉंग्रेस का पलणा भारी दिखा गहलोद के काम की लोग तारीफ करते दिखिये मतलब अब तक की पड़ताल में मुकाबला कांटे का दिख रहा है जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहु सासिश के लिए मचल जाए और यह है इनकी बहु पूरे दिन ओफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब यह करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे